नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं News18 प्राइम, आपके साथ मैं हूं ममता तिवारी।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हेमंत कुमार और सबसे पहले आज शुरुआत करते हैं hathras कांड से, जहां पर पाखंडी बाबा की आखिरकार लोकेशन क्या है। 54 घंटे के बाद भी बाबा किस तरह से सेफ हाउस में छिपा है, ये जानकारी सामने आ रही है।
बाबा ने आखिरी कॉल किसे की और बाबा को भगाने के लिए किसने सेफ कॉरिडोर बनाया, ये रिपोर्ट में देखिए।
hathras में मौत का दरबार लगाकर कैसे फरार हुआ बाबा? बाबा को भगाने वाले कौन थे? किसने बाबा के लिए तैयार किया सेफ कॉरिडोर? 121 लोगों के लिए मौत का दरबार बनाने वाले बाबा की लोकेशन क्या है? कहां है बाबा का सेफ हाउस? इसका राज खुलने वाला है। 18 साल तक डिजाइनर सूट पहनकर लोगों को झांसा देने वाले बाबा की असलियत की परतें खुलती जा रही हैं। पाखंड का मायाजाल बनाकर 100 करोड़ का साम्राज्य बनाने वाले सूरजपाल पर सबसे बड़ा पर्दाफाश होने वाला है। अपने मन से स्पेशल इफेक्ट लगाकर और साउंड इफेक्ट दिखाकर चमत्कार का झांसा देने वाले बाबा की असलियत News18 इंडिया सामने ला रहा है।
इसके पास आप है, देखिए क्या क्या घूम रहा है। श्री कृष्ण परमात्मा की ज्योति के जो विराजमान है।
लाखों भक्तों की आंखों में धोखे की धूल झोंकने वाले बाबा की असलियत आप जानेंगे तो हैरान रह जाएंगे। बाबा की पोल खोलने के लिए बाबा के पड़ोसी गांव में News18 इंडिया की टीम पहुंची और वहां लोगों से बात की। बाबा के आडंबर का पूरा खेल सामने आ गया।
वो क्या करते हैं, कहते हैं यहाँ पैसा नहीं चढ़ता या चढ़ाना नहीं चढ़ता, ये सब गलत बेवकूफ़ी बात है। एजेंट लोग जे जगह बेजगह से अपनी जे बसें भर भर के लाते हैं, उनसे चंदा लेते हैं, पूरा पैसा लेते हैं, खुद भी लेते हैं और यहाँ भी आश्रम में जो अध्यक्ष वगैरह जो कमेटी है उनको सौंप देते हैं पैसा। और तभी, और ये बाबा के पास कहाँ से आया पैसा? तो भी शक्ति नहीं है। एक जातवाद का एकता मान लीजिए उनमें, सब कुछ मान लीजिए ये चीज़।
अच्छा,
पब्लिक को बेवकूफ बनाना है, अन्यथा कुछ नहीं है।
और मैं तो ये कहता हूँ ये विषय भूत का कोई इसके पास मंत्र है जो पब्लिक को मोह लेता।
ये गए थे इनके सत्संग में, यहाँ के गए थे, तो यहाँ मटाना पड़ता है मोनपुर के पास में, वहाँ हम गए ट्रैक्टर लेके हमारे गांव से गए, तो वहाँ पर देखा क्या, वहाँ दूध इकट्ठा किया गया, तो बाबा को बाई जी को दोनों को नहलाया गया उस दूध में। दूध में नहलाने के बाद में उस दूध की खीर बनाई गई थी, खुद आंखों से देखा हमने। तो वहीं से हमारी इच्छा हट गई, ये मतलब बाबा नहीं है, ये बवाल है।
इस गांव के लोगों ने कहा कि उन्हें ऐसे पाखंडी बाबा से नफरत है, इसलिए वो बाबा के दरबार में भी नहीं जाती हैं। इन महिलाओं का कहना है कि उन्होंने बाबा का कोई चमत्कार नहीं देखा है।
2-3 गांव के प्रधान ही हैं, तो सभी ने जैसे वोट डाले थे तो ये प्रधान हो गए। तो उसके बाद इन्हें एक शब्द बोला था जैसे कि देखो मेरे अंदर इतनी ताकत है, मैंने सारी दुनिया को अपने पैरों तक झुका लिया और ऐसे ही झुकाता रहूँगा मैं। तो मुझे इस बात से इनसे घृणा हो गई।
कभी जाते ना कोई तो ये कहता है कि दूध में नहाते हैं, खीर बनाते हैं, खिलाते हैं प्रसाद में। हाँ, कोई पैर धुल के पीती हैं इनके कि बीमारी सब दूर हो जाती हैं। अब हम लोगों को तो ये पता नहीं, हम तो विश्वास करते नहीं हैं और नहीं हमने ऐसा कुछ सुना ना देखा। जो और और लोग कहते हैं उन्हीं के मुँह सुना है बस।
पैंट शर्ट और 3 पीस सूट बूट और महंगे चश्मे में घूमने वाला बाबा नारायण हरि कहां है, इसकी तलाश हो रही है। लेकिन News18 इंडिया के पास उस वक्त का वीडियो है जब बाबा आखिरी बार देखा गया था। जब एक तरफ भगदड़ कांड के पीड़ितों का दम उखड़ रहा था, दूसरी तरफ बाबा सूरजपाल जाटव अपने काफिले के साथ फरार हो रहा था। सड़क पर बाबा का काफिला बेरोक टोक फरार हो सके, इसके लिए बाकायदा सेवादारों ने ह्यूमन चेन बना रखी थी। यानी बाबा की फरारी के लिए सेफ कॉरिडोर तैयार कर दिया गया।
ये भी बात, जो मुख्य अभियुक्त हैं, जो प्रकाश मधुकर हैं, उनके ऊपर 1 लाख की गिरफ्तारी का जोन लेवल के ऊपर आदेश किया जा रहा है। 1 लाख का जो पुरस्कार होता है वो घोषित किया जा रहा है। शीघ्र उनके NBW की भी कार्रवाई की जाएगी और इसमें खासतौर से विवेचना में भी इस चीज़ को भी देखा जाएगा कि कोई आपराधिक षड्यंत्र किसी व्यक्ति द्वारा या किसी संस्था द्वारा तो नहीं है, ये किसी साजिश का तो हिस्सा नहीं था। तो ये टोटल जैसा मैंने बताया 6 लोगों की गिरफ्तारी हुई।
बाबा सूरजपाल उर्फ नारायण साकार हरि, Hathras भगदड़ कांड के बाद इसी नाम की चर्चा पूरे देश में है।
और ऐसा सिर्फ इस हादसे की वजह से नहीं है, बल्कि बाबा सूरजपाल के उस लोक को लेकर के जो परत दर परत अब खुल करके सामने आ रहा है। रिपोर्ट देखिए।
भगदड़ कांड के विलेन की कहानी, बाबा के सेवादारों पर सनसनीखेज रिपोर्ट, खुल गई बाबा की सुरक्षा की सीक्रेट फाइल। अचानक एक नाम टीवी से लेकर अखबारों तक की सुर्खियां बन गया, सूरजपाल जाटव उर्फ नारायण साकार हरि। News18 इंडिया के हाथ लगी एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक बाबा की सुरक्षा में तैनात लोगों को बाकायदा कोड वर्ड से जाना जाता था। गुलाबी ड्रेस वाले सेवादारों को नारायणी सेना के नाम से जाना जाता है। ब्लैक कमांडो यानी वो कमांडो जो बाबा के काफिले के साथ चलते हैं, उन्हें गरुड़ योद्धा कहा जाता है। सर पर टोपी लगाने वाले और ब्राउन ड्रेस पहनने वालों को हरिवाहक कहा जाता है। बाबा सूरजपाल की सुरक्षा में तैनात इन लोगों को बाकायदा सेना की तर्ज पर टुकड़ियों में बांटा गया है। मसलन ब्लैक कमांडो यानी गरुड़ योद्धा 20-20 की टुकड़ी में होते हैं। गुलाबी ड्रेस वाले नारायणी सेना के लोग 50-50 की टुकड़ी में होते हैं, जबकि हरिवाहक यानी टोपी और ब्राउन ड्रेस वाले 25-25 की टुकड़ी में होते हैं। यानी बाबा की सुरक्षा एक खास मैनेजमेंट के तहत की जाती थी, जिसमें महिला सुरक्षा कर्मी भी शामिल थे। सवाल यही है कि सूरजपाल की अपनी सुरक्षा इतनी पुख्ता रहती थी, लेकिन उनका क्या जो बाबा सूरजपाल के एक इशारे पर न मौसम की परवाह करते थे और न ही किसी दूसरी चीज की।
तो चलिए अब बात कर लेते हैं झारखंड की, जहां पर हेमंत सोरेन ने झारखंड के 13वें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली है। झारखंड को बने करीब 24 साल हो गए, लेकिन प्रदेश में अब तक 13 मुख्यमंत्री शपथ ले चुके हैं।
दरअसल रघुवर दास को छोड़कर आज तक कोई भी मुख्यमंत्री अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया। हेमंत सोरेन ने भी जेल जाने से पहले अपने पद से इस्तीफा दिया, लेकिन जेल से लौटते ही सीएम की कुर्सी और प्रदेश की सत्ता दोनों अपने नाम कर ली। देखिए रिपोर्ट।
मैं हेमंत सोरेन सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता एवं अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा।
झारखंड के 13वें मुख्यमंत्री के तौर पर हेमंत सोरेन ने शपथ ली और इसी के साथ कई दिनों से चल रहे कयासों और दावों पर विराम लग गया।
मैं झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा।
हेमंत सोरेन पर जमीन घोटाले का आरोप है और वो 5 महीने तक जेल में बंद रहे। इस दौरान चंपाई सोरेन ने मुख्यमंत्री के तौर पर जिम्मेदारी निभाई और जेल से बाहर आते ही हेमंत सोरेन ने एक बार फिर सीएम का कार्यभार संभाल लिया। हेमंत सोरेन ने बतौर मुख्यमंत्री तीसरी बार पद की शपथ ली। इसके पहले पहली बार वो 13 जुलाई 2013 को मुख्यमंत्री बने थे और 28 दिसंबर 2014 तक पद पर बने रहे थे। वहीं दूसरी बार 29 दिसंबर 2019 को मुख्यमंत्री बने और 1 फरवरी 2024 तक पद पर बने रहे। झारखंड में रघुवर दास को छोड़कर आज तक कोई भी सीएम अपने कार्यकाल को पूरा नहीं कर सका और हेमंत सोरेन भी इससे अछूते नहीं रहे। उनकी गठबंधन सरकार पर कई बार संकट के बादल मंडराए, लेकिन ईडी के एक्शन ने हेमंत को सलाखों के पीछे पहुंचा दिया। आरोप सीधे हेमंत सोरेन पर था, लिहाजा उन्हें न सिर्फ सीएम का पद छोड़ना पड़ा बल्कि 5 महीने जेल में भी रहना पड़ा।
राजनीतिक उतार चढ़ाव के बीच में आदरणीय चंपई सोरेन जी ने इसको आगे बढ़ाया, क्योंकि मैं जेल में था और क्यों था इस पर नहीं जाऊंगा अभी। अब न्यायालय का आदेश पब्लिक डोमेन पर है। आज उनके आदेश से मैं बाहर आ पाया हूं और पुनः अपने कार्यभार को संभालते हुए अब आगे के कामों को किया जाए।
एक बार फिर झारखंड के सत्ता की कमान हेमंत सोरेन के हाथों में है। साल के अंत तक विधानसभा का चुनाव होना है। ऐसे में देखना यह होगा कि हेमंत सोरेन की अगुवाई में गठबंधन क्या कमाल कर पाती है। Bureau report, news18.
देश के कई राज्य मानसून के प्रहार के सामने पस्त हो गई हैं। आसमान से आफत की ऐसी बरसात हो रही है, हर राज्य में तबाही मच रही है।
और मौसम विभाग ने 12 राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। रिपोर्ट देखिए।
देश के कई राज्य मानसून के प्रहार के सामने पस्त हो गए हैं. आसमान से आफत की ऐसी बरसात हो रही है, हर राज्य में तबाही मच रही है. मौसम विभाग ने 12 राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है. राजस्थान की राजधानी जयपुर मानसून की पहली बारिश में ही बेहाल हो गई. सड़कें पानी में डूब गईं और गाड़ियां तैरने लगीं. जल भराव में कोई अपनी बंद पड़ी मोटरसाइकिल को धक्का मारता दिखाई दिया. कई जगहों पर गाड़ियां पानी में फंस गईं, सड़कों पर जाम लग गया. बिहार के नवादा की ये डराने वाली तस्वीरें हैं. लगातार हो रही बारिश से झरने से बेतहाशा पानी गिरने लगा. पानी की रफ्तार इतनी तेज है कि वहां दीवार बनाने का काम रोकना पड़ा और झरने की तरफ जाने के रास्ते बंद करने पड़े. तेज बारिश के बाद मथुरा में जल जमाव की स्थिति बन गई और उस वक्त हड़कंप मच गया जब पानी से भरे अंडरपास में एम्बुलेंस और स्कूल बस फंस गए. बताया गया कि बस में टीचर और स्टूडेंट्स मौजूद थे. एम्बुलेंस में स्कूल बस फंसने से वहां अफरा तफरी मच गई, जिसके बाद जेसीबी और ट्रैक्टर की मदद से बच्चों का रेस्क्यू किया गया. मानसून की एंट्री के साथ ही उत्तराखंड में लैंडस्लाइड शुरू हो गई है. बुधवार को गढ़वाल और कुमाऊं मंडल में तेज बारिश हुई, जिससे बद्रीनाथ को जाने वाला हाईवे करीब 5 घंटे तक अलग अलग जगहों पर लैंडस्लाइड के कारण बंद हो गया. देश के पूर्वोत्तर राज्यों में भी बारिश का कहर है. मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और असम बाढ़ की चपेट में है. इन राज्यों में सेना रेस्क्यू अभियान चला रही है. असम के 28 जिले के करीब 2500 गांव डूब चुके हैं. 11.5 लाख लोग प्रभावित हैं.
आसपास में और नदियां है यहाँ पे, कलंग, कपिली, वहाँ पे लेकिन पानी बह रही है, तो इसलिए अलर्ट एडमिनिस्ट्रेशन पूरे अलर्ट है, पूरा अलर्ट है और तैयार है रेस्क्यू के लिए, सभी कुछ सपोर्ट के लिए। तो लाइव स्टॉक पॉपुलेशन का भी बहुत ही नुकसान हुआ है और यहाँ पे मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट में 3 आदमी मौत हुआ है, तो काफ़ी नुकसान हुआ है। ये मुकाबला जरूर करना पड़ेगा।
ये तस्वीरें असम के नौगांव की हैं, जहां जंगल से निकलकर एक बाघ गांव पहुंच गया. उसने गांव में लोगों को भी घायल किया. बताया जा रहा है कि वहां वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जिसमें बारिश की वजह से पानी का लेवल इतना बढ़ चुका है कि अब जानवर भी जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं.
असम का काजीरंगा नेशनल पार्क बाढ़ में डूब गया है, जिसकी वजह से 17 पशुओं की मौत हो गई है। हालत यह हो गई है कि काजीरंगा पार्क के गैंडे जंगल छोड़कर शहरों के अंदर पहुंच गए हैं। गुजरात के वलसाड में बड़ा हादसा हो गया। रामवाड़ी इलाके में इमारत का स्लैब गिर गया। CCTV में कैद तस्वीर को देखिए। इमारत के नीचे से स्कूटर से लोग आ जा रहे हैं, लेकिन अचानक से इमारत का एक हिस्सा धड़ाम से नीचे गिरा। लेकिन राहत की बात यह रही कि जब इमारत का स्लैब नीचे गिरा तब वहां कोई मौजूद नहीं था। लगातार हो रही बारिश की वजह से इस इमारत के हिस्से टूट टूट कर नीचे गिर रहे हैं। मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश के मंडी, सिरमौर और शिमला जिले में फ्लैश फ्लड की चेतावनी दी है। हिमाचल प्रदेश में 9 जुलाई तक तेज बारिश होने की संभावना है। वहीं अगले 2 दिनों में शिमला, मंडी और सिरमौर जिलों में तेज बारिश होने की संभावना के चलते फ्लड आने की चेतावनी दी गई है। मनाली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे 1 फीट नीचे धंस गया। वहीं करीब 45 करोड़ की लागत से बना ये पुल भी धंस रहा है। पुणे में पिकनिक स्पॉट पर 5 से ज्यादा लोगों के जमा होने, गहरे पानी में उतरने, सेल्फी लेने और रील बनाने पर बैन लग गया है। मध्य प्रदेश के अलग अलग स्थानों पर बिजली गिरने और 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तेज हवाएं चलने की संभावना है। मौसम विभाग ने 7 जुलाई तक कई राज्यों के अलग अलग हिस्सों में भारी से अत्यधिक बारिश की चेतावनी दी है।